नमस्कार, सभी को नए वर्ष 2022 की शुभकामनाएँ। इस हफ्ते नॉन agri कमोडिटीज़ में यानी प्रेशियस मेटल्स, basemetals और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में क्या रुख रह सकता है इसकी चर्चा करेंगे। शुरुआत gold और silver से करते हैं। हमने देखा कि gold और silver में काफ़ी मिला जुला सा कारोबार था, लेकिन जो ईयर का एंड था स्पॉट gold में 1820 डॉलर के ऊपर हुआ है, जबकि स्पॉट स्पेल silver में 23 डॉलर के ऊपर की क्लोजिंग आई है। भारतीय बाज़ारों में करीबन अड़तालीस हज़ार पचास की क्लोजिंग दी है, यानी अड़तालीस हज़ार के ऊपर की क्लोजिंग हमने gold में आते हुए देखी और चांदी में बासठ हज़ार सात सौ के करीब की क्लोजिंग चांदी ने दी है। आने वाले सप्ताह में ऐसा मेरा मानना है कि फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड से फोर्टी सेवन सेवन हंड्रेड का जो जोन है वो एम सिक्स gold के लिए इम्पोर्टेंट रहेगा और जब तक ये होल्ड कर पा रहा है तब तक फोर्टी एट थ्री हंड्रेड और उसके बाद फोर्टी एट फाइव फिफ्टी तक के लेवल हमें शॉर्ट टर्म में देखने मिल सकते हैं। वहीं अगर हम चांदी की बात करें तो ऐसा लगता है कि इकसठ हज़ार पाँच सौ का एक इमीडिएट सपोर्ट है, जब तक वो होल्ड कर पा रहा है तब तक तिरसठ हज़ार छः सौ तक के लक्ष्य देखने मिलेंगे और उसके बाद अगर और प्राइसेस बढ़ती हैं तो चौंसठ हज़ार चार सौ के लेवल भी देखने मिल सकते हैं। वहीं एनर्जी कॉम्प्लेक्स की बात करें तो हमने देखा कि सत्तावन सौ के करीब की क्लोजिंग आई है और काफ़ी बढ़िया तेज़ी हमने इस कैलेंडर ईयर में आते हुए देखी है, जहां पर पिछले साल 2020 में हमने नेगेटिव प्राइसेस भी होते हुए देखी थी डब्ल्यू टी I crude में और 800 तक के लो डोमेस्टिक markets में देखे गए थे। वहीं पर इस साल या 2021 में हम कहें तो काफ़ी बढ़िया तेज़ी के साथ crude oil ने क्लोज़ दिया है और अगले साल की अगर हम बात करें 2022 की तो ऐसा लगता है कि ये जो तेज़ी है जारी रहेगी और हम करीबन सात हज़ार तक के लेवल भी देख पाएंगे। लेकिन वेरी शॉर्ट टर्म की बात करें, एक हफ्ते से दो हफ्ते की बात करें तो ऐसा लगता है कि हम 5850 और उसके बाद 5980 ये दो लेवल देख सकते हैं कच्चे तेल में। वहीं पर नेचुरल गैस में गिरावट का रुख है। उठापटक इस साल हमने काफ़ी हद तक देखी थी, जहां पर प्राइसेस 470 तक गई और उसके बाद 250 से 260 तक के लोज भी देखे गए और क्लोजिंग जो है 270 के आसपास आई है। ऐसा लगता है कि शुरुआती दौर में ये जो मंदी है जारी रहेगी। अगर हम एक हफ्ते की ही बात कर लें तो ऐसा लगता है कि शॉर्ट टर्म बेसिस 255 तक के लेवल देखने मिल सकते हैं। 290 के नीचे जब तक प्राइसेस हैं तब तक सेल ऑन रैलीज यानी उछाल पे बिकवाली की सलाह होगी। वहीं basemetals में पूरे ही कॉम्प्लेक्स ने काफ़ी बढ़िया तेज़ी दिखाई पूरे साल और जो साल का अंत है वहाँ पर भी हमने एक डिसेंट क्लोज आते हुए देखा है, चाहे वो कॉपर हो या जिंक हो या निकल हो। हालांकि अगले साल की जो टॉपिक है वो निकल लगती है और ऐसा लगता है कि 1800 तक के लेवल भी हमें पूरे साल में देखने मिल सकते हैं। शॉर्ट टर्म बेसिस निकल में 1610 के टारगेट लिए जा सकते हैं और 1530 का एक इमीडिएट सपोर्ट है।
वहीं पर हम देखेंगे कि जिंक में भी जो है वो तेज़ी जारी रहेगी और ये हो सकता है कि दो सौ दो सौ अठहत्तर के ऊपर तेज़ी रहेगी और हम 290 तक के लेवल देख पाएंगे शॉर्ट टर्म बेसिस। तो ये दो टॉपिक रहेगी basemetals कॉम्प्लेक्स में। तो ये था एक जायज़ा कि जो नॉन agri कमोडिटीज़ में मेजर कमोडिटीज़ है उसमें क्या रुख रह सकता है। धन्यवाद।